नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Sahi Trade चैनल के ऊपर। दोस्तों आज की वीडियो में हम देखेंगे ज़ीरोधा एप्लीकेशन में आप basket order किस तरीके से एग्जीक्यूट कर सकते हैं, वो भी स्पेशल ऑप्शंस ट्रेडिंग में। basket order क्या होता है इसके बारे में ऑलरेडी एक वीडियो में बना चुका हूं, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, वहां जाके आप देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में Zerodha Kite की एक लिंक अवेलेबल है, जहां पे आप Zerodha Kite की अकाउंट ओपनिंग कर सकते हो अगर अभी तक अकाउंट ओपन आपने नहीं किया है। तो बेसिकली जो भी ऑप्शंस ट्रेडर होते हैं उनको स्ट्रेटजीज बनाने का बहुत बड़ा मज़ा आता है, क्योंकि सेफ गेम खेलना चाहते हैं। तो स्ट्रेटजीज बनाने के लिए आपको अगर एक पूरी बास्केट मिल जाए और एक साथ आप दो तीन ऑर्डर अगर लगाना चाहते हैं, आज हम बटरफ्लाई ऑर्डर कैसे लगाते हैं इसका एग्जाम्पल लेंगे। तो चार ऑर्डर लगाने पड़ते हैं बटरफ्लाई ऑर्डर, आपको बटरफ्लाई स्प्रेड करना है तो। तो अगर आपके पास बास्केट अवेलेबल होगा तो एक साथ आप ऑर्डर एग्जीक्यूट कर सकते हो। अगर आप बास्केट नहीं होता है तो आप हर एक ऑर्डर को एक एक करके मैन्युअली आपको एग्जीक्यूट करना पड़ता है। तो सिंपल तरीके से आपको क्या करना है, सबसे पहले तो टूल्स के सेक्शन में जाना है। टूल्स के सेक्शन में आपको एक बास्केट बना लेनी है। अब मैं यहाँ पे निफ्टी की आपको बटरफ्लाई स्प्रेड की बास्केट बना के दिखाऊंगा, उस तरीके से आपको बनानी होती है। तो नाम हम दे देंगे बटरफ्लाई निफ्टी। अब आपको पता है कि जो बटरफ्लाई स्प्रेड होता है उसमें हमें दो कॉल बाय करनी होती है और दो एक कॉल बाय करनी होती है, एक कॉल बेचनी होती है, एक कॉल एक पुट खरीदनी होती है और एक पुट सेल करनी होती है। यानी कि हम कॉल भी बाय करते हैं और पुट भी बाय करते हैं और कॉल भी सेल करते हैं और पुट भी सेल करते हैं। यानी कि हमें हर चीज़ का यहाँ पे ध्यान रखना है। स्ट्राइक प्राइस आपको सिलेक्ट करना है। तो सबसे पहले हम उन्नीस पाँच सौ का कॉल क्या करेंगे, सेल करेंगे इकतीस अगस्त का। तो यहाँ पे सर्च करेंगे निफ्टी उन्नीस पाँच सौ। तो उन्नीस पाँच सौ का कॉल हमें क्या करना है, यहाँ पे सेल करना है। तो यहाँ पे ऐड सेल कर देंगे, तो ऐड कर दिया हमने। अब नॉर्मल ये हो गया एक ऑर्डर। अब यहाँ पे आप देख रहे हैं मार्जिन कितना लग रहा है, 99,000। लेकिन इसमें हम क्या करेंगे, उन उन्नीस हज़ार छः सौ पचास का एक जो कॉल है उसे बाय करेंगे। तो उन्नीस छः सौ पचास हम यहाँ पे लिख दें, तो उसका कॉल जो है हम यहाँ पे बाय करेंगे। अब 50 क्वांटिटी है, प्राइस जो चल रहा है वो आप मार्केट भी रख सकते हैं, लिमिट भी रख सकते हैं, इसका कोई दिक्कत नहीं है। ओवरनाइट, इंट्राडे कुछ भी यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं, ऐसा यहाँ पे मैंडेटरी नहीं है कि कोई लगा नहीं सकते आप, तो सारी चीज़ें यहाँ पे आप कर सकते हैं। तो मार्केट हम करेंगे और लिमिट मार्केट कर देते हैं और ऐड कर देते हैं। अब यहाँ पे एक मैसेज आ गया है कि use intraday trade all option strike price और नोट पोजीशन और कन्वर्जन। तो प्रोसीड कर देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं फाइनल मार्जिन जो है वो पच्चीस हज़ार हो गया। अब यहाँ पे हमने थोड़ा सा मॉडिफाई करना है और मार्केट कर देते हैं और मॉडिफाई करते हैं, क्योंकि एस एल एम का ऑर्डर लग गया था गलती से।
अब जो मार्जिन है वो यहाँ पे हो गया है पच्चीस हज़ार एक सौ उनहत्तर, लेकिन हमें पुट भी यहाँ पे ऐड करना है क्योंकि बटरफ्लाई स्प्रेड हम बना रहे हैं। तो हम क्या करेंगे, 19,500 का एक पुट यहाँ पे सेल कर देंगे। तो फिर से सर्च में जाना है, 19,500 का पुट जो है हम, सॉरी कॉल आ गया, पुट क्या करेंगे, सेल करेंगे, तो ऐड कर देंगे। अब यहाँ पे फिर से मार्जिन बढ़ गया। अब मार्जिन क्यों बढ़ गया, क्योंकि दो सेल हो गए और एक कॉल हो गया। अब इसको थोड़ा सा एडजस्ट करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, 19,350 का एक पुट बाय करना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, 19,350 का पुट जो है वो यहाँ पे बाय करेंगे। तो ऐड बाय ऐड कर दिया। अब यहाँ पे आप देख सकते हो एक कॉल हमने बेच दिया, एक कॉल हमने खरीद लिया, एक पुट हमने बेच दिया, एक पुट हमने खरीद लिया। टोटल मार्जिन की रिक्वायरमेंट कितनी थी, 2,11,799, लेकिन 40,000 में हमारा काम यहाँ पे बन रहा है। अब ये हो गया बटरफ्लाई स्प्रेड। बटरफ्लाई स्प्रेड क्या होता है, इसके ऊपर एक डिटेल वीडियो मैंने बनाई है with example of Nifty and bank Nifty, तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, वो वीडियो आप जाके देख सकते हैं ताकि और भी ज़्यादा अच्छे से आपको प्रॉफिट कितना होगा, कहाँ पे होगा वो पता चलेगा। आज हम सिर्फ देख रहे हैं कि ये सारे ऑर्डर आप एग्जीक्यूट एक साथ कैसे कर सकते हैं। एग्जीक्यूट करके नहीं दिखाने वाला हूँ, सिर्फ आपको प्रोसेस बता रहा हूँ। तो यहाँ पे क्या हो गया, आपके अलग-अलग जो चार ऑर्डर है वो एक साथ आपको ऑर्डर एग्जीक्यूट करने का मौका मिलेगा। अब सब में हमने क्या कर दिया है, मार्केट प्राइस लगा दिया है, क्योंकि ये 0000 लगा रहा है तो मार्केट प्राइस लगेगा। आप यहाँ पे लिमिट प्राइस भी लगा सकते हो, आपके ऊपर है, लेकिन लिमिट प्राइस अगर लगा दोगे तो एक साथ ऑर्डर एग्जीक्यूट नहीं होंगे, क्योंकि एक प्राइस आएगा एक प्राइस नहीं आएगा, तो वो फिर से मार्जिन का प्रॉब्लम हो जाता है। तो basket order इसी के लिए होता है कि आप मार्केट ऑर्डर पे सारे ऑर्डर एक साथ एग्जीक्यूट करें। अब वो कैसे करना है, सिर्फ एग्जीक्यूट का बटन दबा देना है। एग्जीक्यूट का बटन दबाते ही ठा आपका काम हो गया, चारों ऑर्डर एक साथ प्लेस हो जाएंगे, बटरफ्लाई स्प्रेड आपका बन गया। अब आयरन कॉन्डोर बनाना है तो वो भी आप यहाँ से बना सकते हो, स्प्रेड स्ट्रैडल बनाना है, स्ट्रैंगल बनाना है तो भी बना सकते हो। तो basket order की मदद से आप ऑप्शंस ट्रेडिंग में अलग-अलग स्ट्रैटेजीज बना के एक साथ ऑर्डर एग्जीक्यूट कर सकते हो। तो ये फ़ायदा है basket order का। आई होप आपको basket order के बारे में पूरी डिटेल जानकारी मिल गई होगी। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, और अभी भी कोई डाउट है तो कमेंट में पूछ सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।